नमस्कार बहुत स्वागते आपका आश्टों तक पे आप देख रहे हैं तंत्र मंत्र और विज्ञान और मैं हूँ शुति दिवेदी बचुक भैरव अनुष्ठान के बारे मैं बताती हूँ बचुक भैरव अनुष्ठान करता है कठिन मनोरतों की पूर्ती हमारे शास्त्रों में ऐसे अनेक अनुष्ठानों का उलेक मिलता है जिने उचित विधी और निर्थारित मुहुर्थ में संपन्न करने से साधक की कठिन और दुश्कर मनोकामनाओं की पूर्ती होती है ऐसा ही एक सिध अनुष्ठान है बटुक भेरव अनुष्ठान इस अनुष्ठान को संपन करने से साधक अपनी मनुवांचित अविलाशाय पूर्ण कर सकता है या अनुष्ठान रवी पुष नक्षत्र, पूली की पूर्णिमा, ग्रहन काल, दुर्गाष्ट में कोई संपन किया जाना आवश्यक है आवश्यकता अनुष्ठान इसे गुरुपुष या सर्वार्च सधीयोग में भी संपन किया जा सकता है या फिर किसी रविवार को भी संपन किया जाना बहतर माना जाता है चली जानता है कैसे करें बटुक भैरव अनुष्ठान इस अनुष्ठान को संपन करने के लिए मंदिर या अपने घर का कोई साफ स्वच्छ या एकांध कक्ष्य उचित रहता है श्रेश्ट और निधारत मुहूर्त वाले दिन सर्व प्रत्थम हल्दी से भोज पत्र पे बटुक भैरव यंत्र का निर्मान करें यंत्र के मध्य में घी का दीपक रखें यंत्र के सम्मुक भैरव जी का चित्रस्थापित करें संकल्पले आवाहन करें स्थापन और यंत्र प्रतिष्ठा करने के उपरांद भैरव जी का शोडशोप चार पूजन कर उन्हें दही बड़े या मंदरा का भोग अर्पित करें इसके उपरांद इस मंदर से घी और शहद मिश्र जौतिल से हवन करें हवन के उपरांद यंत्र को अपने पूजा घर में स्थापित कर मनवांचित कारे सिद्धी होने तक नित्य पूजा अर्चना करते रहें कारे सिद्धी होने के उपरांद यंत्र को किसी पवित्र नदी में प्रवाहित कर दें इस अनुष्ठान को विशक्त अनुसार एक तीन या पांच बार संपन करने से कठिन से कठिन मनोरतूं की पूर्ती होती है चलिए जानते हैं क्या है यह मंत्र ओम रीम बटुकाय आपदुत्धारनाय कुरुकुराय बटुकाय रीम स्वाहा मैं रिपीट करती हूँ ओम रीम बटुकाय आपदुतु आरनाय कुरू कुरू बटुकाय रीम स्वाहा इस मंत्र को रुद्राक्ष की पंचमुखी माला पे करना बहुत ही श्रेव माना जाता है आप अनुष्ठान नहीं करते हैं और केवल इस मंत्र का जब एक माला करते हैं तो घर में सुख शान्ती बनी रहती है घर में यदि क्लेश बहुत हो रहे हैं तो वो ख्लेश भी हतम होते हैं ऐसी खास बातें लेकर आउंगे मैं शुरुती दिवेदी के वल तंत्र मंत्र और विज्ञान में आश्रु तक्ति नमस्कार